बड़ी खबर का रुख करेंगे। जीएल शर्मा Congress में शामिल हुए हैं। BJP से टिकट न मिलने से नाराज चल रहे थे और अब Congress का दामन उन्होंने थाम लिया है। जीएल शर्मा ने Congress का हाथ थामा, संकेत मिल रहे थे और वो खुद भी बता रहे थे कि अभी फिलहाल कुछ नाराजगी जो है वो जरूर है। हालांकि उनसे टोटल टीवी ने पूछने की कोशिश भी की थी कि क्या वो Congress में जा सकते हैं, तो उन्होंने संकेत दिए थे कि इस पर अभी फिलहाल कोई विचार नहीं किया जा रहा है, लेकिन हां, अगर महत्वाकांक्षाएं टूटती हैं तो दूसरे दलों का रुख भी किया जा सकता है। तो जीएल शर्मा ने Congress का हाथ थामा है। BJP के लिए कहीं ना कहीं एक बड़े झटके के तौर पर इसे देखा जा सकता है। एक बात और है, जीएल शर्मा ने Congress में शामिल होने से पहले ये बात भी कही थी कि वो काफी समय से Congress में उनकी आस्था रही है, Congress से जुड़े रहे हैं आंतरिक तौर पर। अब जीएल शर्मा Congress में शामिल हुए हैं, BJP के लिए कितना नुकसान, Congress को कितना फायदा, तमाम सवाल अब गहराने लगे हैं। टोटल टीवी के संवाददाता रिया राय हमारे साथ हैं फोन लाइन पर, ज्यादा जानकारी के लिए सीधे उनका रुख करेंगे। रिया, जीएल शर्मा ने Congress का दामन थामा है, हाथ थामा है, BJP से टिकट ना मिलने से नाराजगी उभर कर सामने आई। हालांकि टोटल टीवी ने जब पूछा था कि आप क्या Congress में जाएंगे, उस वक्त उन्होंने कुछ नहीं कहा, लेकिन हां, उनकी ये मूक सहमति जरूर मानी जा सकती है कि Congress में जाना उनका तय था। और अब नफा नुकसान के हिसाब से भी देखा जाए तो क्या haryana का समीकरण बनेगा, जानकारी दें।
देखिए सौरभ, क्योंकि haryana में जो विधानसभा का आगाज है वो पहले ही हो चुका है और लगातार जो पार्टियां हैं वो मंथन के बाद कई सारे जो नाम हैं उम्मीदवारों के उनको सामने भी ला चुकी है और इस बीच में अब कहीं ना कहीं पर उम्मीदवारों का स्पष्टीकरण वो बहुत ज्यादा साफ होता नजर आ रहा है। जैसे कि आपने जिक्र भी किया कि पहले जीएल शर्मा ने इस बात पर सहमति या फिर किसी भी प्रकार का वाक्यांश सामने पेश नहीं किया था कि क्या वो Congress में शामिल होंगे या नहीं होंगे, लेकिन आज पूरे स्पष्टीकरण के साथ उन्होंने BJP का दामन छोड़ते हुए Congress में वो शामिल हुए हैं। और आपको बता दूं कि जो पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं haryana के भूपेंद्र सिंह हुड्डा, उनके नेतृत्व में उन्होंने Congress का दामन थामा है। और जब उनसे बातचीत की गई तो वो काफी उत्साहित नजर आए और उत्साहित होने के साथ साथ में उन्होंने अपनी प्रसन्नता को जाहिर करते हुए ये कहा है कि लगभग ग्यारह साल बाद उनकी घर वापसी हुई है और उन्होंने सिर्फ भूपेंद्र सिंह हुड्डा को एक फोन कॉल मिलाया, जिस पर उन्होंने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि आप जल्दी से जो अपना घर है इसमें वापस आ जाइए। इस तरीके का जो प्रतिक्रिया है वो इस समय जीएल शर्मा के माध्यम से दी गई है और उनका ये कहना है कि घर वापसी के बाद उन्होंने ये ठान लिया है कि BJP का जो सूत्रा है वो पूरी तरीके से इस बार चुनाव में करना है और पार्टी आला कमान जो कहेगी, जो नेतृत्व उनको सौंपा जाएगा उसे पूरी तरीके से धरातल पर उतर कर वो पूरा भी करते नजर आएंगे। यानी कि सीधी सी बात यह है कि haryana में विधानसभा चुनाव की जो कमान है उसमें अब कहीं ना कहीं पर Congress मजबूत होती नजर आ रही है। और यही वजह है कि आज जीएल शर्मा ने भी लंबे सफर के बाद, आप कह सकते हैं ग्यारह साल बाद आज फिर से घर वापसी की है और इस घर वापसी को लेकर काफी जो सकारात्मकता है वो इस वक्त नजर आ रही है। जीएल शर्मा का ये कहना है कि जब उन्होंने बीते ग्यारह साल भाजपा में बिताए तो उस समय पर उन्हें इस बात का एहसास सही तरह से नहीं हो पाया कि जनता की भलाई के लिए जिस तरह से पार्टी में लगातार बने हुए थे वो कार्य नहीं हो पा रहा था। और यही वजह है अब उन्हें ऐसा एहसास होता है कि Congress जिस तरह से और Congress के आला कमान चाहे सोनिया गांधी हो, मल्लिकार्जुन खड़गे हो या फिर राहुल गांधी हो, वो लगातार जनता के लिए सोच विचार करते हैं, उनके लिए कार्य करते हैं और इसी पार्टी में जाकर ही जनता के लिए कुछ किया जा सकता है। एक तरीके से परिवर्तन की जो लहर है वो Congress में रहकर ही लाई जा सकती है और यही वजह है कि जीएल शर्मा ने इस बयान को देते हुए आज Congress का दामन थामा है।
रिया, सवाल ये
सौरभ।
रिया सवाल ये कि जीएल शर्मा ने जिस महत्वाकांक्षा को लेकर Congress से वो जुड़े हैं, जो महत्वाकांक्षा उनकी BJP में पूरी नहीं हुई, टिकट न, नहीं मिला वहां पर, क्या उम्मीद जताई जा रही है कि जो बात हुई है भूपेंद्र हुड्डा से, दीपेंद्र हुड्डा से, उसमें क्या संभावनाएं हैं कि उन्हें टिकट दिया जाएगा, क्या संभावनाएं हैं, क्या ऐसा आश्वासन भी दिया गया कि हाँ ज्वाइन कर लें पार्टी, आप जल्दी आ जाएं, टिकट मिलेगा? रिया, आवाज मिल रही है? बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। हमारी सहयोगी रिया तक हमारी आवाज नहीं पहुंच पा रही, लेकिन सवाल ये कि जिस तरीके से रिया ने बताया कि महत्वाकांक्षाएं थीं, हालांकि कुछ इंडिकेशन जरूर दिए गए थे कि Congress से जुड़े रहे हैं, लेकिन एक लंबे समय तक दस से ग्यारह साल उन्होंने BJP में बिताए, लेकिन कहते हैं राजनीति में कोई एक दूसरे का दुश्मन नहीं होता, नफा नुकसान का सौदा होता है, उसे देखकर ही दल बदले जाते हैं और दलगत राजनीति की जाती है। और इसी कड़ी में जीएल शर्मा Congress में शामिल हुए हैं, BJP से टिकट नहीं मिला जिसकी वजह से वो नाराज थे। और अब सवाल ये कि Congress में आने के बाद क्या वो महत्वाकांक्षा उनकी पूरी होगी, क्या पार्टी टिकट देगी, भरोसा जताएगी, ये तमाम सवाल है। क्योंकि अगर चौधरी बीरेंद्र सिंह की बात करें तो उन पर भी अभी पसोपेश की स्थिति बनी हुई है, क्या बजेंद्र सिंह को टिकट मिलेगा, ऐसे तमाम सवाल हैं जो BJP से तमाम दिग्गज Congress में आए हैं, क्या पार्टी उन्हें टिकट देगी, ये संभावनाएं अभी प्रोबेबिलिटी बनी हुई है, क्योंकि बत्तीस उम्मीदवारों की जो ऐलान है वो पार्टी के द्वारा किया जा चुका है। अब शेष में क्या कुछ रहता है सवाल जरूर है, लेकिन महत्वाकांक्षा क्या पूरी होगी, लग रहा है कि भूपेंद्र हुड्डा की उपस्थिति में जिस तरह से जीएल शर्मा शामिल हुए तो कुछ अंदर खाने बात जरूर हो सकती है।